स्कूल शिक्षा विभाग में शिक्षकों की जो वरिष्ठता सूची है, वो जारी की जा रही है और इसी वरिष्ठता सूची के आधार पर शिक्षकों के उच्च पद पर प्रभार के आदेश किए जाएँगे। जैसे हम बात करें माध्यमिक शिक्षकों की वरिष्ठता सूची, जो कि राज्य स्तरीय अंतरिम पदक्रम सूची का प्रकाशन किया गया है एक चार दो हज़ार तेईस की स्थिति में। अब इस वरिष्ठता सूची में एक प्रश्न है कि जैसे किसी शिक्षक के पास में दो विषयों में योग्यता हो, तब क्या वो दोनों विषयों में उच्च पद पर प्रभार के लिए काउंसलिंग में पात्रता रखते हैं? अर्थात जो काउंसलिंग होगी उसमें दोनों विषयों में वो सम्मिलित हो सकते हैं और इसके पश्चात क्या ऐसे शिक्षक अपनी सुविधा अनुसार एक विषय में जो उच्च पद पर प्रभार का आदेश है वो ले सकते हैं। तो इस संबंध में जैसे हम देखें, जो पदक्रम सूची जारी हुई है, जो वरिष्ठता सूची जारी हुई है, वो 2412 पेजों की जारी की गई है। जैसे आप देखेंगे 2412 पेज हैं, जिसमें समस्त शिक्षकों के नाम है, समस्त माध्यमिक शिक्षक और सभी विषयों के जो शिक्षक हैं उनके नाम इसमें आ चुके हैं। लेकिन इसे विषयवार भी जारी किया गया है और विषयवार जो सूची जारी हुई है इसमें यदि हम देखें तो शिक्षकों के नाम केवल एक ही विषय में आए हैं। जैसे आप देखेंगे यदि दो विषय में, इस सूची में यदि दो विषय यहाँ पर अंकित है तो केवल एक ही विषय में शिक्षक का नाम आया हुआ है। तो इसे देखते हुए लगता है कि यदि आपके पास में दो विषयों में योग्यता है लेकिन आप केवल एक ही विषय में उच्च पद के प्रभार के लिए पात्र होंगे। जैसे हम देखें तो एक आदेश, चूँकि हमारे लिए नहीं है लेकिन समझने के लिए हम देखें तो एक आदेश संभागीय संयुक्त संचालक संभाग रायपुर छत्तीसगढ़ के द्वारा जारी किया गया था, जिसमें कुछ इसी प्रकार का केस था, जिसमें बताया गया कि यदि किसी सहायक शिक्षक शिक्षक ने दो विषय में स्नातक किया है तो प्राधिकृत अधिकारी से अनुमति प्राप्त होने एवं सेवा पुस्तिका में इंद्राज होने पर संबंधित के द्वारा जिस विषय में अपना सहमति देगा वह मान किया जाएगा। तो इस आदेश के अनुसार यदि हम देखें तो यदि एक से अधिक विषय हैं तब सभी विषयों में उन्हें पात्रता होगी, संबंधित कर्मचारी को सभी विषयों में पात्रता होगी। हालांकि जो आदेश है वो हमारे लिए मान नहीं होगा, रायपुर छत्तीसगढ़ का आदेश है संभागीय संयुक्त संचालक का, लेकिन इस आदेश को बाद में निरस्त भी कर दिया गया था। एक बात आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि इस आदेश को बाद में निरस्त भी कर दिया गया था। तो इस प्रकार से यदि हम देखें तो मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग में यदि दो विषयों में आपकी स्नातकोत्तर उपाधि है, दो विषयों में आप पात्रता रखते हैं, तो केवल एक ही विषय में, और वो विषय वो जो कि आपकी सर्विस बुक में जिसकी एंट्री होगी उस विषय में आप पात्रता रखेंगे उच्च पद पर प्रभार की। हो सकता है कि इस संबंध में स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा कोई पृथक से आदेश जारी हो जाए जिससे जो स्थिति है वो स्पष्ट हो सके कि यदि दो विषय में संबंधित के पास में योग्यता है तब वे काउंसलिंग में क्या दोनों विषयों में पात्रता रखेंगे। ये थी वरिष्ठता सूची में दो विषयों में योग्यता के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।